lakhimpur हुई घटना के बाद से एक वीडियो, वायरल वीडियो सामने आया है, जिसमें दिखा, साफ तौर पर दिखा जा सकता है कि किस तरीके से गाड़ी ने किसानों को कुचला है। ऐसे में आम आदमी पार्टी के नेता प्रतिपक्ष पंजाब से जो है lakhimpur जा रहे हैं। अभी आम आदमी पार्टी के कार्यालय पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने। हरपाल सिंह चड्ढा जी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं।
देखिए, देखिए जो lakhimpur खीरी की घटना घटी है, ये बहुत ही, बहुत ही कंडेमनेबल घटना है। इसने पूरे देश को हिला दिया है, पूरे देश का किसान हिल गया, देश का किसान, देश का खेत मजदूर, तीन ब्लैक लॉज हो जो उनके खिलाफ लगातार अपना संघर्ष कर रहा है, अपना प्रोटेस्ट कर रहा है। दिल्ली में लंबे अरसे से वहां पे धरना दे रहा है, पर लेकिन आज सात सौ से ज्यादा ऊपर किसानों की जान चली गई, किसान शहीद हो गए हैं। पर लेकिन बीजेपी की सरकार है, चाहे वो यूपी में हो, चाहे हरियाणा में हो, चाहे देश में मोदी साहब की सरकार हो, लगातार किसानों के ऊपर अत्याचार कर रही है, किसानों को मार रही है, उसको पीटा जा रहा है, उनके ऊपर गाड़ियां चढ़ा रही हैं। सो मैं समझता हूं ये बीजेपी में अब हिटलर की आत्मा प्रवेश कर गई है। बीजेपी जो है तानाशाही पे उतर आई है। हम इसकी निंदा करते हैं। हमारा एक वफद पंजाब से जितने भी हमारे एमएलए साथी हैं वो lakhimpur खीरी जा रहे हैं ताकि हम उन किसानों के साथ हमदर्दी प्रकट कर सकें।
सर, आज आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, क्या क्या मांगों को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस?
देखिए, तीन मांगे हैं हमारी। सबसे बड़ी मांग है कि जो, जो केंद्रीय राज्य मंत्री मिश्रा जी हैं उनको तुरंत डिसमिस किया जाए, बर्खास्त किया जाए और उनके बेटे को तुरंत जो है उसको, उसको गिरफ्तार किया जाना चाहिए। और मैं समझता हूं इसकी निरप-, निरपक्ष जो जांच होनी चाहिए और उसके बाद किसान को इंसाफ मिलेगा।
सर, जिस तरीके से वायरल वीडियो सामने आया है और कल बीजेपी के द्वारा जितने भी विपक्ष के नेता थे उनको जाने से रोक दिया गया lakhimpur, तो इसको किस तरीके से देखते
देखिए, देखिए मैं समझता हूं यूपी में, देश में बीजेपी जो है वो डेमोक्रेसी का मर्डर कर रही है, डेमोक्रेसी को खत्म कर रही है। हम आज हमारा वफद जाएगा, हम बिल्कुल किसान के साथ खड़े हैं।
हैं? जी बिल्कुल, हमारे साथ बात करने के लिए पंजाब के नेता प्रतिपक्ष हरपाल सिंह चीमा जी थे, जिन्होंने बताया कि बीजेपी हिटलर शाही पर उतर चुकी है, वो बिल्कुल हिटलर जैसा व्यवहार कर रही है किसानों के साथ और किसानों की मौत का जिम्मेदार है केंद्रीय मंत्री के बेटे ने जिस तरीके से जो है किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी, ये एक निंदनीय घटना है। कैमरा पर्सन मन्ना के साथ अश्विनी त्रिवेदी, prime tv lucknow.